नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका dr.ajay Verma YouTube channel पर। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे भूख बढ़ाने वाले syrup कौन-कौन से होते हैं, जैसे कि हमें भूख नहीं लगती, खून की कमी हो जाती है हमारे शरीर में, कमज़ोरी होती है, थकावट होती है, तो इस कंडीशन में हम कौन से syrup का इस्तेमाल करें जिससे कि हमें अच्छी भूख लगे, हमारे अंदर जो खून की कमी हुई है उसकी पूर्ति हो, हमारे शरीर में एनर्जी रहे। तो ऐसे कुछ सिरप्स हैं जो कि मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखना। वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरीके के मेडिसिन एवं इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हम सबसे पहले समझेंगे कि भूख न लगने का क्या कारण हो सकता है। तो जैसे हेपेटाइटिस ए बी या फिर सी, किसी व्यक्ति को मान लीजिए हेपेटाइटिस की प्रॉब्लम है तो उसको भूख नहीं लगेगी। एल्कोहलिक लीवर, जब हम ज़्यादा ड्रिंक करते हैं तो हमारा जो लीवर है वो एल्कोहलिक हो जाता है, लीवर का फंक्शन बिगड़ जाता है, तो उस कंडीशन में भी भूख नहीं लगती। आंतों से जुड़ी कोई बीमारी हो या फिर कोई प्रॉब्लम हो तो उस कंडीशन में भी हमें भूख नहीं लगती। डिप्रेशन या फिर एंजाइटी, ये भी एक कारण हो सकता है हमें भूख ना लगने का। अब हम यहाँ पर देखेंगे कि हमें इन सभी प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए कौन सा syrup का इस्तेमाल करना चाहिए जिससे कि हमारी जो सभी ये प्रॉब्लम्स हैं, हेपेटाइटिस या फिर अल्कोहलिक लीवर या फिर आंतों से जुड़ी कोई प्रॉब्लम या फिर पाचन तंत्र से जुड़ी कोई प्रॉब्लम, तो इन सब में हम किस syrup का इस्तेमाल करें जिससे कि हमारी ये जो सारी प्रॉब्लम्स हैं वो जल्दी से ठीक हो सकें और हमें अच्छी भूख लगे, हमारा शरीर स्वस्थ रहे। पहले नंबर पर जो syrup है वो है Aptimust. इस syrup के अंदर हमें साइप्रोहेप्टाडिन H C L, tricholine citrate और सोर्बिटोल, ये कुछ सॉल्ट हैं जो कि इस syrup के अंदर होते हैं और इस syrup का काफ़ी अच्छा रिजल्ट होता है और ये काफ़ी पॉपुलर syrup है। इस syrup का इस्तेमाल भूख बढ़ाने, एनोरेक्सिया और लीवर रोग, इन सभी कंडीशन को ठीक करने के लिए इस syrup का इस्तेमाल किया जाता है। अगर हम इसके डोज़ की बात करें तो पाँच एम एल खाना खाने के आधा घंटा पहले सुबह शाम ले सकते हैं। अगला syrup है D.L.K. Syrup और ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर syrup है और जो जिम जाते हैं वो सबसे ज़्यादा इस syrup का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि इस syrup को लेने के बाद आपकी जो भूख है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाती है, आपके शरीर में नया खून बनता है और आपका जो शरीर है वो ताकतवर बना रहता है। अगर इसके डोज़ की हम बात करें तो टेन एम एल खाना खाने के बाद सुबह शाम ले सकते हैं और इस syrup का काफ़ी अच्छा रिजल्ट है। अब हम यहाँ पर बात करेंगे liv 52 syrup की। ये भी काफ़ी पॉपुलर ब्रांड है और काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है liv 52 syrup को। अगर लीवर से जुड़ी कोई भी हमें प्रॉब्लम होती है, जैसे लीवर रोग हो गया, हेपेटाइटिस, बदहजमी, भूख ना लगना, इन सभी कंडीशन में liv 52 syrup का इस्तेमाल सबसे ज़्यादा किया जाता है। टेन एम एल खाना खाने से पहले आप सुबह शाम ले सकते हैं। अब हम यहाँ पर बात करेंगे Aristozyme syrup की। काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है Aristozyme syrup. इस syrup का इस्तेमाल सबसे ज़्यादा पाचन तंत्र को ठीक करने के लिए किया जाता है, जिससे कि हमारी जो बदहजमी की प्रॉब्लम है या फिर कब्ज़ की प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाती है। इस syrup के अंदर डाइजेस्टिव एंजाइम होते हैं जिससे कि हमारा जो शरीर के अंदर खाना नहीं पच रहा होता है, हमारा पाचन तंत्र ठीक नहीं रहता है, एंजाइम का गड़बड़ी हो जाती है एंजाइम की, तो वो सब Aristozyme syrup को लेने के बाद ठीक हो जाती हैं। इसके डोज़ की बात करें तो पाँच एम एल पाँच एम एल खाना खाने के तुरंत बाद इस syrup का इस्तेमाल करना चाहिए। अगले syrup की बात करें Amlycure DS, सबसे ज़्यादा इस syrup का इस्तेमाल किया जाता है लीवर रोग को ठीक करने में, जैसे कि फैटी लीवर हो गया हो, लीवर सिरोसिस या फिर हेपेटाइटिस, इन सभी कंडीशन को ठीक करने के लिए Amlycure DS syrup का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। ये सब प्रॉब्लम ठीक हो जाती है तो हमें ऑटोमेटिक भूख लगना स्टार्ट हो जाती है। अगर इसके डोज़ की हम बात करें तो दो से तीन चम्मच गुनगुने पानी में खाना खाने के बाद सुबह शाम लिया जाता है। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको इसी तरीके के इन्फॉर्मेटिव और मेडिसिन से रिलेटेड वीडियोस डेली अपडेट के साथ मिलते रहेंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में।